Hello everyone, welcome to current affairs funda. दोस्तों आज हम N I C L A O pre की क्लास वन की बात करेंगे और आप सभी को बताएं कि जो प्री का एग्जाम है वो तीस जनवरी को कंडक्ट होगा। उसके बाद फेज टू जो है वो दो मार्च से कंडक्ट होगा। ठीक है, तो यहां पर हमें यह जानना है कि क्वांट में हमें क्या क्या पढ़ना है। देखो दो हज़ार अठारह में जो भी आपके एग्जाम हुए उसमें आपने ये सीखा कि जो क्वांट का पैटर्न था वो वेरिएशन बहुत सारे देखने को मिले, कुछ नए क्वेश्चंस थे और हमें प्रैक्टिस आप करनी कैसी है वो मैं आपको एक एक टाइप वन के हिसाब से बता रहा हूं कि टाइप वन में क्या करना है, टाइप टू के क्वेश्चंस कैसे हो सकते हैं और क्या क्या चेंजेस आपको एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। और उसके बाद अगर टेस्ट पेपर्स हमें देने हैं तो किस तरीके से देने हैं उसकी बात हम यहां पर करेंगे। प्रैक्टिस मॉक डॉट कॉम का फ्री टेस्ट भी अवेलेबल है, आप लोग उसको जाकर जरूर अटेम्प्ट करें। और मैं इसके बहुत सारे टेस्ट की बात यहां पर करने वाला हूं। सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए कि जो प्री का एग्जाम है वो किस तरीके से कंडक्ट होगा। तो देखो दोस्तों, प्रीलिम्स का एग्जाम जो है उसमें तीन सेक्शन आपके आते हैं, इंग्लिश, रीजनिंग और क्वांट। इसमें सेक्शनल टाइमिंग इंट्रोड्यूस इस बार हो चुकी है, तो बीस मिनट का टाइम आपको मिलेगा इंग्लिश के लिए और बीस और बीस यही टाइम सेम टाइम आपको रीजनिंग और क्वांट के लिए भी मिलेगा। अब इस दौरान जो आपको बीस मिनट का टाइम मिल रहा है इसका फायदा क्या है? पहले क्या होता था कि लोगों की स्ट्रेटजी होती थी कि इंग्लिश को लास्ट में दस मिनट बारह मिनट देंगे और जितने होंगे कर लेंगे, लेकिन अब आपको जो बीस मिनट कंप्लीट मिल रहे हैं कि आप कुछ भी कर लो, बीस से ज्यादा नहीं मिलेंगे, बीस से कम नहीं मिलेंगे। तो जो बीस मिनट है इसमें आप आर सी को भी अटेम्प्ट कर सकते हो, रीडिंग कंप्रहेंशन जो है इसको भी आप बना सकते हो। ठीक है, पढ़ने का टाइम मिल जाएगा आपके लिए। ठीक है, क्योंकि रिस्ट्रिक्शंस ये लगा दिया कि क्वांट में बीस मिनट और रीजनिंग में केवल बीस मिनट ही आपको मिलेंगे, तभी आप कितने भी क्वेश्चन आपको आते हो आपको यही टाइम में आपको बनाने हैं। ओके, अब हम यहां पर एक चीज बता दें, ये तो आपका एग्जाम व्यू हो गया, फायदा आपको इंग्लिश में मिलेगा, अटेम्प्ट भी आपको करके आने होंगे। लेकिन दोस्तों इस एग्जाम में फाइट बहुत अच्छी है। अगर आपको इस एग्जाम में रेस में आना है तो आपको प्रैक्टिस बहुत अच्छी तरीके से करनी होगी। मैं आपको बार बार बता दूं कि आपको देखो, एक तो होते हैं हम लोग ऑफलाइन पेपर सॉल्व करते हैं बुक से, एक होता है हमारा ऑनलाइन पैटर्न। ठीक है, तो अगर हम ऑनलाइन पेपर सॉल्व कर रहे हैं तो हमारा इससे ग्रिप बन जाता है एग्जामिनेशन के ऊपर। ठीक है, तो एग्जाम व्यू की अगर हम बात करें इसके अकॉर्डिंग लेटेस्ट पेपर आप जरूर सॉल्व करें और मैं आपको बहुत कुछ यहां पर बताने वाला भी हूं। सबसे पहले हम यहां पर क्वांट की केवल बात करने वाले हैं, क्वांट में क्या क्या चेंजेस हो सकते हैं और किस तरीके से आप इसमें एक अच्छा स्कोर कर सकते हैं। देखो अभी क्वांट के असेसमेंट में सबसे पहले एक आपका हो गया सिंप्लीफिकेशन, अप्रोक्सीमेशन और नंबर सीरीज। अगर ये दोनों टॉपिक आपके एग्जाम में आते हैं तो ये टेन मार्क्स का रखते हैं। इसमें फाइव मार्क्स जो है ये कंपल्सन हो गया। आजकल बहुत सारे एग्जाम जो प्री बेस्ड हैं इसमें प्लस फाइव आपको नंबर सीरीज से मिल जाते हैं। अब नंबर सीरीज में भी बहुत सारे टाइप है। सिंप्लीफिकेशन, अप्रोक्सीमेशन को अगर आपको अटेम्प्ट करना है तो आपको कुछ चीजें आनी चाहिए, जैसे कि परसेंटेज फास्ट कैलकुलेट करना आना चाहिए। जो आपका स्पीड मैथ्स हो गया वो आपको अच्छे से अंडर रूट वगैरह, ठीक है, क्यूब रूट वगैरह, ठीक है, और स्क्वायर्स आपके हो गए, ठीक है, क्यूबिक करना आ जाना चाहिए। तो ये सब चीजें अगर आपको पता है तो आप सिंप्लीफिकेशन अप्रोक्सीमेशन को एग्जाम में कर लोगे, हैंडल कर लोगे।
नंबर सीरीज की अगर मैं बात करूं तो नंबर सीरीज के बहुत सारे लेवल होते हैं। जैसे कभी आपका आ जाएगा मिसिंग टर्म निकालने के लिए, कभी आपका आ जाएगा रॉन्ग नंबर फाइंड आउट करने के लिए, कभी आ जाएगा टू वे सीरीज, ठीक है, कि एक आपको सीरीज दी होगी और उसी के बिहाफ पर आपको नेक्स्ट सीरीज जनरेट करनी होगी। तो ये वाला लॉजिक पहले पूछे जाते थे ये, लेकिन अभी काफी टाइम से ये चीजें नहीं आई हैं, लेकिन हम इनकी प्रैक्टिस भी कर लेंगे। बाकी मिसिंग और रॉन्ग तो आपका पूछा जा रहा है। और इसके जो पैटर्न है, मतलब जैसे रीजनिंग में जो बहुत सारे टॉपिक होते हैं, जैसे इनइक्वालिटी वगैरह आप बना लेते हो, तो वैसे ही नंबर सीरीज में भी आप बना लेते हो, क्योंकि इसमें कुछ ऐसे सर्टेन पैटर्न्स होते हैं, जैसे आपका स्क्वायर के बेस्ड आ गया, डिफरेंस के ऊपर आ गया, ठीक है, और into one plus one something आ रहा है, तो हमने बहुत सारी प्रैक्टिस कर रखी है। तो नंबर सीरीज आप इस तरीके से बना सकते हो, ठीक है। आप ये ध्यान रखना कि जो अगर पांच क्वेश्चन आए हैं तो उसमें तीन क्वेश्चन तो बिल्कुल ईजी लेवल के होंगे, दो क्वेश्चन ऐसे होंगे जिसमें थोड़ा आपको अच्छे से ब्रेन आपका यूज हो जाएगा, ठीक है। तो एक तो ये वाला मॉड्यूल हो गया। नेक्स्ट क्या है आपका क्वाड्रेटिक वाला टाइप, ठीक है। क्वाड्रेटिक वाले टाइप में दो चीजें हैं और दोनों ही एग्जाम में पूछी जा सकती हैं किसी भी शिफ्ट में। एक हो गया इक्वेशन बेस। इक्वेशन बेस में क्या होता है कि x और y की टर्म में दो इक्वेशन दे दी जाएंगी। जैसे अगर आपको दे दिया two x square plus four x something, कुछ यहां पर कोई एक कोएफिशिएंट जैसे नाइन इक्वल टू जीरो, ठीक है। तो अब यहां पर हमें क्या करना होगा कि एक्स वन और एक्स टू की दो वैल्यू निकालो और यहां पर वाई वन और वाई टू की दो वैल्यू निकालो और इनको कंपेयर करो, ठीक है। दूसरा इसी का ही एक एडवांस वर्जन है क्वांटिटी कंपैरिजन, ठीक है, जिसमें आपको क्वांटिटी वन यहां दिया होगा, क्वांटिटी टू यहां पर दिया होगा। लेकिन इन दोनों में फर्क क्या होता है कि आप जो इक्वेशन बेस करके आते हो और ये वाला आता है अगर क्वांटिटी बेस वाला जो कंपैरिजन होता है क्यू वन क्यू टू, देखो इन दोनों में डिफरेंस ये है कि यहां पर तो आपको इक्वेशन मिलेगी, रूट निकालने होंगे, यहां पर आपका अरिथमेटिक का यूज होगा और बहुत कॉमन है। यही जो है मैं आपको बता रहा हूं कि दो हज़ार अठारह में जो एग्जाम्स आए उसमें चीजें देखने को मिली, तो यही लोग कहते हैं यार न्यू पैटर्न आ रहा है, क्वेश्चन अच्छे पूछे जा रहे हैं, ठीक है। तो अगर ये क्यू वन क्यू टू आ रहा है तो आपको ये चीजें फेस करनी पड़ेंगी और ये चीजें हमें एग्जामिनेशन में देखने को मिलेंगी। तो हमें एक ऐसे टेस्ट पेपर को सॉल्व करना है जिसमें ये जो चीजें मैं बता रहा हूं ये इनका कॉम्बिनेशन आपको मिल जाए, ठीक है। सेकेंड चीज क्या है कि आपका डेटा इंटरप्रिटेशन वाला सेक्शन हो गया। देखो डी आई को भी आजकल हम ये देखें कि प्री के लेवल में आप देखें दो डी आई आपके एग्जाम में पूछी जा रही हैं। एक जैसे आपका टेबल डी आई पूछ लिया गया, एक आपसे केसलेट पूछ लिया गया छोटा, तो इस तरीके का पैटर्न बहुत मतलब देखने को मिल रहा है, कॉमन है। तो अगर मैं टेबल डी आई की बात करूं, बार ग्राफ और लाइन ग्राफ की बात करूं और पाई चार्ट की बात करूं, तो ये आपके सिंगल वाले क्वेश्चंस हो जाते हैं। तो आप क्या करें कि कोई भी एक बुक उठाए जिसमें आपको ऐसे सेट बहुत सारे मिलेंगे और आप इनको आइडेंटिफाई क्वेश्चंस को करके प्रैक्टिस कर लें, ठीक है। तो इससे आपको बहुत अच्छी ग्रिप मिल जाएगी अगर आप घर पर प्रैक्टिस कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्या है कि मिक्स ग्राफ, ये क्वेश्चन जो है आ भी सकते हैं प्री में और इनके चांसेस हम मान सकते हैं कि फिफ्टी फिफ्टी परसेंट होते हैं। मिक्स ग्राफ में क्या होता है कि एक आपको पाई चार्ट दे दिया, एक आपको साथ में टेबल दे दी और दोनों के डेटा को यूज करके आपको question one, question two, question three बनाने होंगे, ठीक है।
नेक्स्ट लेवल क्या है, केसलेट वाला डी आई, ठीक है। केसलेट वाले डी आई में थ्योरी फॉर्मेट में लाइन लिखी होती है और उनको पढ़ना है, फिर क्वेश्चन के आंसर देने हैं। तो कुछ क्वेश्चन आपके वेन डायग्राम से बन जाते हैं, कुछ में हम छोटी सी टेबल ड्रॉ कर लेते हैं और मोस्टली जो परसेंटेज बेस्ड आता है उसमें हमारी टेबल बन जाती है, ठीक है। लेकिन जो आपका वेन डायग्राम से बनता है उसमें तीन एंटिटी इन्वॉल्व वाले क्वेश्चन आते हैं कि ए बी सी है, ये इतना है, only A only B only C, इस तरीके से वैल्यूज दी होती है। तो हमें इनकी प्रैक्टिस करनी, मैं ये क्वेश्चंस आपको जरूर कराऊंगा। ओके, नेक्स्ट यहां पर आप ये देख लिए जो आपका आ जाता है अरिथमेटिक पोर्शन। देखो विदाउट अरिथमेटिक पोर्शन आजकल आप एग्जाम में स्कोर नहीं कर सकते। उसका रीजन मैं आपको बताऊंगा। कोई भी आप एग्जाम दो क्वांट का, लगभग आपके दस क्वेश्चन जो है ये आपके अरिथमेटिक के आपको मिलते हैं, दस पंद्रह ऐसे मिलते रहते हैं। अरिथमेटिक में टॉपिक इंपॉर्टेंट कहां से क्वेश्चन आते हैं, जैसे कि time and work, pipe and system, S I C I base आपकी प्रॉब्लम्स हो गई, एजेस का क्वेश्चन, एवरेज का question, profit and loss type की प्रॉब्लम्स, डिस्काउंट के ऊपर कुछ प्रॉब्लम्स आती हैं। एक चीज मैं आपको और बता दूं, आप कभी भी अगर अरिथमेटिक पोर्शन को आपको स्टार्ट करना है, लर्न करना, तो जैसे परसेंटेज हो गया, रेशियो हो गया, ठीक है, और रेशियो एंड प्रोपोर्शन कर लो, स्पीड मैथ्स कर लो, इन टॉपिक को करने के बाद ही आप इस तरीके के अगले नेक्स्ट स्टेप में मूव करो, क्योंकि परसेंटेज जो है बहुत कॉमन जेनरिक है। आजकल ये जेनरिक हो गया है क्योंकि हर एक टॉपिक को पढ़ने के लिए आपको परसेंटेज आना चाहिए, ठीक है। परसेंटेज, रेशियो, एवरेज, ये चीजें काफी इंपॉर्टेंट है। अब जैसे ट्रेन, बोट एंड स्ट्रीम, ठीक है, इनकी प्रॉब्लम्स पूछी जाती हैं। पार्टनरशिप की प्रॉब्लम हो गई, मिक्सचर्स पूछ लिया, और मेंसुरेशन में टू डी वाला पोर्शन पूछ लिया, जिसमें आपका सर्किल हो गया, रेक्टेंगल हो गया, ठीक है, स्क्वायर हो गया। इसके कुछ सर्टेन फार्मूलाज हैं, उनको आप देख लो, क्योंकि क्वेश्चन मोस्टली इसमें से आ जाता है, ठीक है। अब अगर आपने ये जो अरिथमेटिक के मैंने टॉपिक बताए हैं, ये टॉपिक अगर आपको आते हैं तो आज के जो पेपर में ट्रेंड चल रहा है वो क्या है कि इन्हीं अरिथमेटिक के ऊपर आपका हो जाता है डेटा सफिशिएंसी, ठीक है। Data sufficiency five five marks में पूछे जाते हैं, हर एक प्री के एग्जाम में भी इवन ये आ रहे हैं। और जो अभी मैंने आपको बताया ना quantity one, quantity two, quantity comparison के क्वेश्चंस, ठीक है, वो भी आपके अरिथमेटिक बेस्ड हो गए। तो आप ये देख लो कि अगर पांच और पांच दस नंबर और दस बीस, लगभग बीस से पच्चीस नंबर की जो प्रॉब्लम्स हैं वो आपकी कहां से आ रही हैं, अरिथमेटिक से आ रही हैं। तो अगर आप इस पोर्शन को छोड़कर एग्जाम को क्वालिफाई नहीं कर सकते, आपको ये चीजें करनी होंगी। और इनको करने का शॉर्ट मेथड क्या है, देखो कोई भी आप एक बेसिक लेवल की बुक उठाओ, उस लेवल की बुक से आप पहले कंसेप्ट्स को पढ़ो, क्योंकि देखो ये जितने भी टॉपिक हैं ये सारे यूट्यूब पर डिस्कस ऑलरेडी है, आप किसी भी चैनल से पढ़े, it doesn't matter. लेकिन मुद्दा ये है कि आपको ये टॉपिक के बेस आने चाहिए, तभी तो आप नए क्वेश्चंस बना पाओगे, ठीक है। और जो बिल्कुल इनिशियल जिनको बुक से पढ़ना है, तो मैं यही कहूंगा अगर जो पहली बार तैयारी कर रहे हैं तो आप क्विकर मैथ्स को फॉलो कर सकते हैं। क्विकर मैथ्स में अच्छे क्वेश्चन है। कुछ लोग कहते हैं कि जो है आर एस, मैं ये भी कहूंगा कि आप आर एस अग्रवाल भी बना सकते हैं। आर एस अग्रवाल एक क्वेश्चन बैंक है बहुत बढ़िया, इसमें आपको बहुत वैरायटी को क्वेश्चन मिल जाएंगे, लेकिन आप इसके सॉल्यूशन को अवॉइड कर सकते हैं क्योंकि सॉल्यूशन बहुत ट्रेडिशनल है, इसीलिए क्वेश्चन एम्बिगुअस बन जाता है, ठीक है। तो ये आपका हो गया। अब अरिथमेटिक को करने के बाद, ठीक है, ये आपका हो गया। कुछ टॉपिक यहां पर और भी बनेंगे, जैसे कि प्रोबेबिलिटी हो गया, परमुटेशन, कॉम्बिनेशन। देखो इनसे क्वेश्चन आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता, लेकिन जो अभी तक मैंने डिस्कस किया है उनमें यार बहुत सारे ऐसे चांसेस हैं कि क्वेश्चन बनते ही बनते हैं, ठीक है। प्रोबेबिलिटी में क्वेश्चन कहां से बनते हैं, जैसे आपने देखा कि तीन बॉक्सेस हैं, ठीक है, एक रेड है, ग्रीन है, ब्लू है, इसके अंदर कुछ बॉल्स रखे हुए हैं, जैसे इसके अंदर पांच बॉल है, इसके अंदर छह है, इसके अंदर तीन है। तो फिर कहा जाए कि एक रेड एक ब्लू निकालने की प्रोबेबिलिटी क्या हो सकती है, ऐसे क्वेश्चन बनते हैं जिसको हम बॉल बेस्ड क्वेश्चंस कहते हैं। ये मैंने आपको कराए भी हैं। परमुटेशन कॉम्बिनेशन में आपने देखा है कि कोई लेटर का अरेंजमेंट दे दिया, कि कह दिया कि एप्पल, इसको आप कितने तरीके से अरेंज कर सकते हो, ठीक है। जैसे बनाना दे दिया कि how many ways you can arrange all the letters, ठीक है, इनको अरेंज करने की क्या, ठीक है, कितने कॉम्बिनेशंस बनेंगे, वो आपसे क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है, कि in how many ways you can arrange banana, okay, from these letters. तो ये आ जाता है क्वेश्चन, ऐसे कॉमन क्वेश्चंस हैं, पूछे जाते हैं। अब देखो दोस्तों, ये तो हमारा टॉपिक वाइज हो गया कि हमें कौन कौन से टॉपिक पर देखना है। मैं आपको एक चीज बिल्कुल बता दूं कि अगर ये जो क्वेश्चंस हैं इनके ऊपर आपको प्रैक्टिस करनी है तो आपको पैरेलल टेस्ट पेपर भी सॉल्व करने होंगे। अगर आप क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हो और कॉन्सेप्ट को ब्रीफ में रख रहे हो, ठीक है, इन दोनों को पैरेलल चला रहे हो, तो आपको बहुत फायदा होने वाला है। मेरे कहने का मतलब ये है कि आपने जैसे किसी भी जो मैंने आपको टॉपिक बताया इन पर आपने प्रैक्टिस कर ली और आप पैरेलल अपने आप को टेस्ट भी करते जा रहे हो टेस्ट पेपर को देते हुए, तो आपको उससे फायदा मिलना चाहिए। आप कोई भी टेस्ट पेपर लो, लेकिन आपको जो ये टॉपिक मैं बता रहा हूं ये टॉपिक जरूर मिलने चाहिए। अब यहां पर जो अगर मैं प्रैक्टिस मॉक की बात करूं तो ये सारे टॉपिक आपको इस तरीके के टेस्ट में मिल जाते हैं। अब आप क्या करें, पहले आप जाएं और ये जो आपका लेवल वन टेस्ट है, मतलब जो N I C L A O pre का फ्री टेस्ट है, ये अठारह दिसंबर से लाइव हो चुका है, ओके, और आप इसको जाकर दे सकते हैं। ये फ्री है, इसके लिए केवल आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। नीचे लिंक मैं दे रहा हूं डिस्क्रिप्शन में, वहां से आके आप इस टेस्ट को अटेम्प्ट कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप ये अच्छे लगते हैं तो आप ये दस टेस्ट और अटेम्प्ट करो, इनसे आपको बहुत कुछ मिलने वाला है। ये test date by date open होंगे, जैसे अभी चार जनवरी को टेस्ट नंबर फोर ओपन हो जाएगा, फिर जो प्रीलिम्स का टेस्ट फाइव है ये सात जनवरी को आएगा, ऐसे बाईस जनवरी तक आपके सारे टेस्ट खत्म हो जाएंगे, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आप ध्यान रखना है क्योंकि तीस जनवरी को एग्जाम मैंने आपको बताया प्री का है, उससे पहले आपके दस टेस्ट प्रीलिम खत्म हो जाएंगे, मेंस भी आपको पैकेज मिल जाएगा। तो आप पहले एक बार ट्राई करें, इन क्वेश्चंस के लेवल को समझें और मैं बहुत सारे क्वेश्चंस, अब जो क्लास टू होगी उसमें हम लोग जो है क्वांटिटी वन क्वांटिटी टू को बनाएंगे, ठीक है। ऐसे ही रीजनिंग के आपको पैरेलल क्लासेस मिलते रहेंगे इस चैनल पर, बस आप प्रैक्टिस करिए। देखिए प्रैक्टिस में क्या होता है, मैं आपको हमेशा बताता हूं कि आजकल जो ऑनलाइन एग्जाम है ये हमेशा आपसे मांगते हैं प्रैक्टिस। जितनी आपने अच्छी प्रैक्टिस कर ली तो आप दूसरे पर्सन को बहुत आसानी से क्रॉस कर सकते हो, ठीक है। और ऑनलाइन एग्जाम्स आजकल जो हो गए हैं तो इनसे आप घर पे बैठकर प्रैक्टिस कर लो, और जो भी कुछ मोबाइल एप्लीकेशन से भी लोग टेस्ट दे लेते हैं, तो बिल्कुल आपको जो अगर ये जो प्रैक्टिस मौके में बात कर रहा हूँ उसका मोबाइल एप्लीकेशन भी मिल जाएगा, आप उस पर भी जाकर टेस्ट दे सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। तो हम लोग मिलते हैं अगली क्लास टू में, और कोई अगर डाउट हो किसी तरीके का तो आप जरूर मुझसे नीचे पूछ सकते हैं, और पूरे मॉक का एनालिसिस आपको मिलेगा इस चैनल पर, ओके। और भी इसके अलावा बहुत सारे टॉपिक प्रॉपर मिलेंगे, और हम तीस जनवरी तक डेली रेगुलर क्लासेस इसकी चलाएंगे। और एक चीज और बता दूं कि जो लोग क्लर्क मेंस की तैयारी भी कर रहे हैं उनकी भी क्लासेस उनको मिलती रहेंगी, ओके। तो आप लोग हमारे साथ बने रहें, कोई डाउट हो जरूर पूछें। मिलते हैं हम लोग अगली वीडियो में। प्रॉपर आपको प्लेलिस्ट जो नई बनाऊंगा वो आपको यहां पर मिल जाएगी, और पजल्स वगैरह और भी हमने बहुत कुछ बना रखा है वो आप यहां पर देख सकते हैं, और कुछ टॉपिक आपको यहां पर भी मिल जाएंगे प्लेलिस्ट की फॉर्मेट में। इस वीडियो को लाइक जरूर करें, शेयर करें, अपने दोस्तों को इस चैनल के बारे में बताएं। Thank you, have a good day.